Hello friends, मैं हूं Suresh Kumar Sharma और एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपका अपने चैनल पर। lic यानी कि life insurance corporation of India, Bharat के लोगों के भरोसे का दूसरा नाम। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं lic की एक पेंशन योजना के बारे में। lic के इस प्लान का नंबर है 842 और इसका नाम है pm vaya vandana yojana. हम आपको डिटेल के साथ इस वीडियो में इस प्लान के बारे में बताने वाले हैं कि ये प्रधानमंत्री वय वंदना योजना क्या है और प्रधानमंत्री वय वंदना योजना के लिए आपको किन किन डॉक्यूमेंट्स की ज़रूरत पड़ने वाली है और pm vaya vandana yojana के लिए एज की जो लिमिट है वो कितनी है, pm vaya vandana yojana में टैक्स की छूट किस तरीके से मिलती है और इस योजना में आप कितने तक का निवेश कर सकते हैं और इसका इंटरेस्ट रेट क्या है और lic की इस पेंशन योजना के क्या-क्या फ़ायदे हैं और आप किस तरीके से इस योजना के लिए ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। हम lic की इस पेंशन योजना के बारे में सारा कुछ आपको डिटेल के साथ बताने वाले हैं, तो आप वीडियो को कहीं पर भी स्किप मत करिएगा। तो आइए फ्रेंड, स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो और जानते हैं lic की pm vaya vandana yojana के बारे में। तो सबसे पहले बात करते हैं प्रधानमंत्री की व्यय वंदना योजना के बारे में कि व्यय वंदना योजना क्या है। तो प्रधानमंत्री की जो व्यय वंदना योजना है यानी कि pmvvy, ये एक सीनियर सिटीजन्स के लिए बनाई गई पेंशन स्कीम है। इस योजना के अंतर्गत सीनियर सिटीजन्स जो वरिष्ठ नागरिक होते हैं उनको महीने की पेंशन चुनने का ऑप्शन मिलता है। इस योजना में 10 सालों के लिए 8% की गारंटी के साथ रिटर्न दिया जाता है। अगर वार्षिक यानी कि सालाना पेंशन का ऑप्शन कोई व्यक्ति इसमें जो चुनता है तो उसे 10 सालों के लिए 8.3% की गारंटी के साथ रिटर्न यानी कि वापसी मिलती है। इस योजना के लिए सीनियर सिटीजन्स जिनकी एज 60 साल से ऊपर की है वो लोग इसमें इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। पहले इस योजना को 4 मई 2017 से लेकर 3 मई 2018 तक के लिए खोला गया था, लेकिन अब इसके तहत इसमें निवेश करने की जो समय सीमा है उसको बढ़ाकर 31 मार्च 2020 तक कर दिया गया है। यानी कि आप 31 मार्च 2020 तक इस प्लान को परचेस कर सकते हैं। प्रधानमंत्री वय वंदना योजना में पहले जो लिमिट थी इन्वेस्टमेंट करने की वो 7.5 लाख रुपए थी, लेकिन अब उसे बढ़ाकर 15 लाख रुपए कर दिया गया है। प्रधानमंत्री वय वंदना योजना में संशोधन के तहत अधिकतम निवेश की जो समय सीमा है उसको प्रति परिवार परिवार से बदलकर प्रति वरिष्ठ नागरिक कर दिया गया है। इसका मतलब ये है कि अगर एक परिवार में पति और पत्नी दोनों वरिष्ठ हैं तो वो दोनों अधिकतम 15-15 लाख रुपए तक का इसमें इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। इसका मतलब दोनों मिलकर कुल मिलाकर 30 लाख रुपए का निवेश कर कर इसमें बोनस का लाभ उठा सकते हैं।
अगर बात करें इसमें एज की, एलिजिबिलिटी की, तो इस योजना के लिए हर व्यक्ति की उम्र कम से कम 60 साल होनी चाहिए, यानी कि 60 साल या फिर इससे ज़्यादा की उम्र के जो सीनियर सिटीजन्स हैं वो इसमें निवेश कर सकते हैं। प्रधानमंत्री की वय वंदना योजना के लिए अधिकतम उम्र की सीमा कुछ भी नहीं है, यानी कि 60 साल से ऊपर की कोई भी इसमें समय सीमा नहीं है। चलिए आपको बताते हैं कि प्रधानमंत्री वय वंदना योजना करने के लिए जो ज़रूरी डॉक्यूमेंट्स हैं वो क्या-क्या हैं। तो आपको बता दें कि आपको पैन कार्ड की कॉपी यहाँ पर देनी होगी और आपका जो एड्रेस प्रूफ है वो आपको देना होगा, क्योंकि पैन कार्ड के अंदर एड्रेस प्रूफ एड्रेस नहीं होता है, तो एड्रेस प्रूफ के तौर पर आप अपना आधार कार्ड, पासपोर्ट भी दे सकते हैं। आपको उस बैंक की पासबुक के पहले फ्रंट पेज की कॉपी देनी होगी जिस बैंक में खाता धारक को पेंशन चाहिए है। बैंक के पासबुक में आईएफएससी कोड होना जरूरी है। आप इसमें कैंसिल चेक भी दे सकते हैं। अगर बात करें प्रधानमंत्री वय वंदना योजना में टैक्स बेनिफिट्स की, यानी कि प्रधानमंत्री वय वंदना योजना में टैक्स की छूट किस तरीके से मिलती है, और तो आपको बता दें कि प्रधानमंत्री वय वंदना योजना में जो आयकर 1961 की धारा है उसके अंदर 80 सी के तहत जमा की गई रकम बिल्कुल टैक्स मुक्त होती है। हालांकि जमा हुई राशि में अर्जित ब्याज पर आपको टैक्स देना पड़ सकता है। चलिए अब बात करते हैं कि प्रधानमंत्री वय वंदना योजना में निवेश करने की जो सीमाएं हैं वो क्या-क्या हैं। तो आप इस योजना में इकट्ठा पैसा भी लगा सकते हैं। जो पेंशनर है वो पेंशन के भुगतान के लिए इसमें महीना, तीन महीना या फिर छः महीना या फिर सालाना का ऑप्शन अपने मर्जी से सिलेक्ट कर सकता है, जिसके हिसाब से pmvvy में अधिकतम और न्यूनतम सीमा कुछ इस प्रकार से हो सकती है। आप यहाँ पर स्क्रीन पर देख रहे हैं, जो न्यूनतम सीमा है वो इस प्रकार से होगी, महीना यानी कि डेढ़ लाख रुपए और तिमाही एक लाख उनचास हज़ार जीरो अड़सठ और छः माही एक लाख सैंतालीस हज़ार छः सौ एक और वार्षिक में एक लाख चौवालीस हज़ार पाँच सौ अठहत्तर और अधिकतम की यहाँ पर पंद्रह लाख चौदह लाख नब्बे हज़ार छः सौ तिरासी रुपये तिमाही में और छः माही में चौदह लाख छिहत्तर हज़ार जीरो पंद्रह और वार्षिक चौदह लाख पैंतालीस हज़ार सात सौ तिरासी रुपये है। चलिए अब बात करते हैं प्रधानमंत्री वय वंदना योजना में जो इंटरेस्ट है यानी कि ब्याज है वो किस प्रकार से मिलता है। तो आपको यहाँ पर बता दें कि आप इसमें यदि ईयरली लेते हैं तो आपको प्रति हज़ार रुपये पे तिरासी रुपये और प्रति हज़ार रुपये पे छः महीने में लेते हैं तो इक्यासी रुपये तीस पैसे और क्वार्टरली लेते हैं तो अस्सी रुपये पचास पैसे और मंथली लेते हैं तो आपको अस्सी रुपये दिया जाएगा। यानी कि आप एक हज़ार रुपये पे अस्सी रुपये अगर मंथली लेते हैं तो आपको पेंशन दी जाएगी। अगर आप क्वार्टरली लेते हैं तो अस्सी रुपये पचास पैसे दिए जाएंगे और छः महीने में छः महीने में लेते हैं आप तो आपको इक्यासी रुपये तीस पैसे दिए जाएंगे और आप अगर सालाना पेंशन लेते हैं तो आपको तिरासी रुपये हज़ार रुपये पे दिया जाएगा।
lic की प्रधानमंत्री वय वंदना योजना के अगर फ़ायदों की बात करें तो आपको यहाँ पर बता दें कि इसमें अगर मान लीजिए पॉलिसी धारक की मृत्यु पॉलिसी की अवधि यानी कि समय सीमा के 10 साल के अंदर हो जाती है तो उसके नॉमिनी को जो खरीदी गई मूल्य रकम है, जो मूल्य है उसका जितने की पॉलिसी उसने खरीदी है, प्लान लिया है, वो उसको वापस कर दिया जाएगा। अगर पॉलिसी धारक 10 साल तक जीवित रहता है तो उसे खरीदी गई रकम के साथ पेंशन की आखिरी किस्त तक का भुगतान किया जाएगा। ये पॉलिसी आपको पॉलिसी अवधि के दौरान गंभीर परिस्थितियों में समय पूर्व सरेंडर की अनुमति भी देती है, यानी कि आप इस पॉलिसी को सरेंडर भी करना चाहें तो आप कर सकते हैं। यहाँ पर इसकी गंभीर परिस्थितियों का अर्थ आपको या आपके पति पत्नी को किसी भी प्रकार की क्रिटिकल बीमारी से लगाया गया है, यानी आपको या फिर आपकी वाइफ को ऐसी कोई परिस्थिति आती है, ऐसी कोई बीमारी का सामना करना पड़ता है तो आप पॉलिसी को कभी भी सरेंडर कर सकते हैं। और आपको जो आपकी पॉलिसी खरीदी गई है, अगर आप सरेंडर करते हैं तो आपको 98% राशि वापस दे दी जाएगी। और अगर इसके और फ़ायदों के बारे में बात करें तो अगर कोई पॉलिसी धारक आत्महत्या करता है तो उसके नॉमिनी को पूरी खरीदी गई मूल्य का भुगतान कर दिया जाएगा। इसमें लोन लेने की भी सुविधा दी गई है। अगर पॉलिसी के तहत तीन साल पूरा होने के बाद किसी को लोन की आवश्यकता पड़ती है तो इसके अंदर अधिकतम खरीदी गई मूल्य की 75% राशि लोन के तौर पर वो वापस ले सकते हैं। मैच्योरिटी के बाद आपके पैसे आपको वापस कर दिए जाते हैं। ये भी आपको यहाँ पर बताना ज़रूरी है। ये भी एक इसका फ़ायदा है कि जितने की आपने इसमें प्लान लिया है, जितने की आपने पॉलिसी ली है, उतना पैसा आपको 10 साल के बाद वापस कर दिया जाएगा। 15 दिनों का टेस्ट भी ले सकते हैं आप, यानी कि 15 दिनों के ट्रायल पर भी आप इस पॉलिसी को खरीद सकते हैं। 15 दिनों में खरीदने के अगर 15 दिनों के अंदर आप रिटर्न करना चाहें तो आप पॉलिसी को रिटर्न कर सकते हैं, आपका पैसा आपको वापस लौटा दिया जाएगा। अब बात करते हैं lic की प्रधानमंत्री वय वंदना योजना के इम्पोर्टेंट पार्ट की, यानी कि इस पॉलिसी को किस तरीके से आप खरीद सकते हैं। तो आपको बता दें कि इस पॉलिसी को आप ऑनलाइन भी खरीद सकते हैं। जो भी व्यक्ति प्रधानमंत्री वय वंदना योजना के लिए दावेदार है वो इसके लिए ऑनलाइन आवेदन कर सकता है। आप इसके लिए lic की वेबसाइट पर जाकर भी खरीद सकते हैं। lic की वेबसाइट पर जैसा कि हमने बताया इसका प्लान नंबर 842 है। आप जाकर lic की वेबसाइट पर प्रधानमंत्री वय वंदना योजना के बारे में देख भी सकते हैं और ऑनलाइन जाकर वहां पर इस पॉलिसी को खरीदने के लिए अप्लाई भी कर सकते हैं। प्रधानमंत्री वय वंदना योजना के लिए किसी भी lic के एजेंट से मिलना चाहें तो आप मिल सकते हैं, उनसे जानकारी हासिल करना चाहें तो आप जानकारी भी हासिल कर सकते हैं।
अगर आप कैलकुलेशन करना चाहते हैं प्रधानमंत्री वय वंदना योजना का तो आप यहाँ पर स्क्रीन पर देख सकते हैं, ईयरली मिनिमम परचेस प्राइस एक लाख चौवालीस हज़ार पाँच सौ अठहत्तर पर बारह हज़ार रुपये एनुअल है और हाफ ईयरली एक लाख सैंतालीस हज़ार छः सौ एक पर छः हज़ार रुपये हाफ ईयरली है और क्वार्टरली एक लाख उनचास हज़ार अड़सठ रुपये पर तीन हज़ार रुपये पर क्वार्टरली है और मंथली एक डेढ़ लाख रुपये पर एक हज़ार रुपये मंथली है। चलिए आपको चलते चलते अब ये भी बता देते हैं कि lic की प्रधानमंत्री वय वंदना योजना के लिए अगर आप और ज़्यादा जानकारी जा, जानना चाहते हैं तो आप इसका toll free customer care number, email ID और इसकी ऑफिशियल वेबसाइट के बारे में हमने आपको बताया कि lic की आप वेबसाइट पर जाकर इसके बारे में सब कुछ चेक कर सकते हैं। यहाँ पर आप स्क्रीन पर देख सकते हैं कि pmvvy customer care number, toll free number आपको यहाँ पर दिया गया है। इस नंबर पर आप जानकारी हासिल कर सकते हैं। यहाँ पर फ़ोन करने के लिए जो समय दिया गया है वो सोमवार से शनिवार तक रखा गया है, यानी कि आप सोमवार से लेकर शनिवार के बीच में सुबह दस, साढ़े दस बजे और शाम को साढ़े पाँच बजे तक कॉल कर सकते हैं। प्रधानमंत्री वय वंदना योजना के लिए ईमेल आईडी यहाँ पर दी गई है जिस पर आप मेल भी कर सकते हैं। प्रधानमंत्री वय वंदना योजना को पहले 4 मई 2017 से 3 मई 2018 तक के लिए चलाया गया था, लेकिन अब इसके अंदर निवेश करने की जो समय सीमा है उसको बढ़ाकर 31 मार्च 2020 तक कर दिया गया है। यानी कि lic की प्रधानमंत्री वय वंदना योजना को अगर कोई खरीदना चाहता है तो 31 मार्च 2020 तक का समय उसके लिए रखा गया है। 31 मार्च 2020 तक कोई भी इस प्लान को परचेस कर सकता है। तो lic की प्रधानमंत्री वय वंदना योजना के बारे में आपने यहाँ पर जानकारी हासिल करी। तो आइए फ्रेंड, ये वीडियो आपके लिए जरूर हेल्पफुल रहा होगा और lic के और ज़्यादा बेहतरीन टिप्स एंड ट्रिक्स के लिए आप हमारी lic की प्लेलिस्ट जाकर देख सकते हैं। प्लेलिस्ट का लिंक आपको इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। insurance से रिलेटेड और ज़्यादा बेहतरीन वीडियोस के लिए आप हमारी insurance की प्लेलिस्ट भी देख सकते हैं, उसका भी प्लेलिस्ट आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें अपने दोस्तों साथ व्हाट्सअप व्हाट्सअप और फेसबुक पर। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया था तो नीचे लाल वाले सब्सक्राइब के बटन को प्रेस कर चैनल को सब्सक्राइब कर लिए, सब्सक्राइब किया हुआ था तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद। फिर मिलते हैं आपसे ऐसी किसी बेहतरीन जानकारी के साथ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर, जय हिंद।